नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं नवीन कुमार अपने चैनल लैंग्वेज ऑफ planets में आपका स्वागत करता हूँ। जितने भी कुंवारे या अविवाहित युवक और युवतियाँ होते हैं, उनकी ये जानने की उत्सुकता रहती है कि उनके जीवन साथी का रूप रंग कैसा होगा या उनका जीवन साथी कैसा होगा, उनके बीच का परस्पर लगाव कैसा होगा। ज्योतिषीय दृष्टिकोण से जीवन साथी की सुंदरता को आंकने के लिए गुरु और सूर्य पर सबसे पहले विचार किया जाता है। युवक की कुंडली में शुक्र और युवती की कुंडली में बृहस्पति कारक होते हैं। सामान्य रूप से एक बली शुक्र यदि शनि के साथ संबंध न करता हो तो वह एक सुंदर पत्नी देता है। इसी प्रकार एक बली गुरु जिसका संबंध शनि से न हो, एक सुंदर पति का संकेत करता है। जबकि सातवां भाव, इसके स्वामी और शुक्र, इन तीनों में से जो भी बलि ग्रह हो वो साथी के रंग का, जीवन साथी के रंग का निर्णय करते हैं। वैवाहिक जीवन में परस्पर लगाव को जानने के लिए वर और वधु की कुंडलियों को जन्म जन्मकालीन चंद्रमा की स्थिति के अनुसार मिलान किया जाता है। इसे आम व्यवहार में गुण मिलान कहा गया है। फिर भी ज्योतिषी को लग्न, सूर्य और चंद्रमा से इन इन तीनों से कुंडलियों की जाँच अवश्य करनी चाहिए। सूर्य आत्मा और आध्यात्मिकता है, चंद्रमा लग्न मानसिक अनुकूलता को दिखाते हैं। एक युवक और एक युवती के बीच परस्पर आकर्षण होगा या नहीं, इसे देखने के लिए कुछ ज्योतिषीय नियम होते हैं जिन्हें अच्छे वैवाहिक जीवन के लिए बहुत जरूरी माना जाता है। जब युवक और युवती का लग्न एक दूसरे से समसप्तक हो तो परस्पर आकर्षण कहा जाता है। युवक की यौन इच्छा को शुक्र शासित करता है, युवती की यौन इच्छा को मंगल से देखा जाता है। युवती की कुंडली का मंगल युवक के शुक्र के साथ युत या दृष्ट होना चाहिए। इसी प्रकार युवक के शुक्र को युवती के मंगल के साथ युत या दृष्ट होना चाहिए। यदि इन दोनों में से एक भी संबंध उपस्थित पाया जाता है तो ये शुभ होता है। इस युति या दृष्टि की पुनरावृत्ति नवमांश चार्ट में भी हो जाती है तो ये परस्पर आकर्षण के लिए बहुत शुभ लक्षण होता है।
लग्न चार्ट में यदि ऐसा संबंध हो लेकिन नवमांश में उपस्थित न हो तो आपसी लगाव विवाह के शुरुआती दिनों तक रहता है। आगे चलकर आकर्षण धीरे धीरे आपस का आकर्षण कमज़ोर पड़ जाता है। दूसरी तरफ़ मंगल और शुक्र का यह संबंध नवमांश चार्ट में हो लेकिन लग्न चार्ट में न हो तो समय के साथ साथ पति व पत्नी का लगाव बढ़ता चला जाता है। हालाँकि मंगल और शुक्र के परस्पर संबंध पर अन्य ग्रहों की दृष्टि या युति का प्रभाव भी अवश्य देखना चाहिए, अन्यथा यह संबंध भयंकर रूप से पीड़ित हो जाते हैं। कुंडली में मंगल या शुक्र के साथ साथ सूर्य या चंद्रमा का संबंध बनना भी प्रबल आकर्षण का कारण होता है। जब एक साथ का सूर्य दूसरे माफ़ कीजिएगा दोस्तों, जब एक साथी का सूर्य दूसरे साथी के चंद्रमा के साथ गहरा संबंध बनाता है या ये एक दूसरे से त्रिकोण में होते हैं तो विवाह के बाद दोनों में गहरी मित्रता देखी जाती है। वहीं जब ये एक दूसरे से छठे, आठवें, बारहवें स्थान पर होते हैं तो ये अशुभता और कष्ट देने वाली स्थिति का निर्माण करते हैं। यदि एक साथी की कुंडली में लग्न, सूर्य या चंद्रमा द्वारा ग्रहित राशि यदि दूसरे साथी की कुंडली में पीड़ित होती है तो वह वैवाहिक जीवन में समस्याएँ लेकर आती है। यदि लग्न पीड़ित हो तो शारीरिक समस्या, सूर्य पीड़ित हो तो आध्यात्मिक समस्या, आत्मिक समस्या और चंद्रमा पीड़ित हो तो मानसिक असहमति और आपस के वैचारिक मतभेद की समस्या बनी रहती है। यदि सातवें भाव के स्वामी या शुक्र के साथ दसवें भाव या त्रिकोण स्थान में पाप ग्रह हो तो भी अच्छा माना जाता है। ऐसे वैवाहिक जीवन में जातक को अतिरिक्त प्रयास करने पड़ते हैं। इसके अलावा भी दोस्तों, बहुत सारे ऐसे सूत्र ज्योतिष शास्त्र में कहे गए हैं जिनके माध्यम से हम इस बात का आकलन कर सकते हैं कि युवक और युवती का, अर्थात किसी भी जातक का अपने जीवन के साथ, जीवन साथी के साथ लगा, परस्पर लगाव होगा या नहीं होगा, और होगा तो उसकी परिणति कहीं आने वाले समय में गड़बड़ तो नहीं हो जाएगा, उसकी परिणति क्या होगी। इसलिए कभी भी केवल गुण मिलान पर ध्यान नहीं देना चाहिए, हमेशा जन्म कुंडली को अलग अलग दृष्टिकोण से मिलान करके ही अपनी राय देनी चाहिए। तो दोस्तों, यदि जीवन साथी की तलाश से संबंधित ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।